नमस्कार दोस्तों सवागत आप सभी का आपके अपने चनल करेव पॉइंट पर दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लेकर आएं सामने ग्यान के टोफ हेंड़ क्यूस्टन जो आपके आने वाले एक्जाम के लिए बहुत ही महतव पूर्ण रहने वाले हैं मेरे पर दोस्तों जो हम क्यूस्टन लेका हैं वो आपके एक्जाम के लिए बहुत ही महतव पूर्ण रहने वाले हैं तो इस वीडियो को बगैर स्कूर पूरा लास्ट लगाईए अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को फड़ावर सब्सक्राइब कीजिए और बैल क्यूस्टन है दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था तो देखी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था मूल संकर ओप्शन बी यहां पर राइट आंशर होगा अगला क्यूस्टन है आरे समाज को किसने भारती सांती का जनम दाता कहा था तो देखी किसने कहा था कहां पर भुआथा, शही आंसर होगा पार्टली पुत्र, option C आपका सही आंसर हो जाएगा, next देखिए, और OPSA1 आपका सही हो जाएगा, next की राज्य सभाकि पर्तम महिला महा सचीव कौन थी सही आंचर होगा BS. रामादेवी option D आपका सही हो जाएगा अगला क्यूशन है दूर दर्सन द्वारा प्रायोजित पहला दारावा एक सेरियल कौन सा था सही आंचर होगा हम लोग option C next देखिए 1857 की विद्रो किसमे British पर्दान मंतरी कौन था सही आंचर होगा Lord Pomstron option B आपका सही हो जाएगा अगला क्यूशन है सूरिय हमारे सोर मंदल का केंदर है इसे किसी ने पर्ति पादित क्या था सही आंचर होगा Copernix option E Copernix की दवारा का गया है सूरिय हमारे सोर मंदल का केंदर है अगला क्यूशन है नियूंतम नगरी करत राज्य कौन सा है सही आंचर होगा हमाचल पर्दिश option B आपका right हो जाएगा next देखिए भारत में नहरो का सबसे बड़ा जाल निर्मान के लिए कौन विख्या थे नहरो का सबसे बड़ा जाल निर्मान जो है वो फिरोज सा तुगला क्लिक के द्वारा क्या गया था option D आपका सही रहेगा next देखिए विद्रोही कभी किसको कहा जाते है सही आंचर होगा काजी नजरूल इसलाम को किसको कहा गया है काजी नजरूल इसलाम को विद्रोही कभी के नाम से पुकारा गया है option A आपका सही होगा next देखिए भारत का मैक्या वेली किसे कहा जाते है भारत का मैक्या वेली कहा जाते है चान एक्के को option B आपका सही होगा अगला question है भारत में सरवाधिक सुद्ध सरवण सीखे किस ने परचली थ किए किसने किये थी कुषान वन स्ने option C आपका सही होगा next देखिए भूमी देने की सामनती पर्था किसने प्रार्म कि किसने किती हर्ष्वर्दन ौपिशने ये आपका सही होगा नेक्स देखिए, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक ने किया तो प्लेज वीडियो को लाइक करिए, सेर करिए अपने फ्रेंट से आथ, राजतव सिधान्त किस्ता आपना करने वाला पहला सासक था, बलबन, राजतव सिधान्त किस्ता आपना करने वाला पहला सासक थ option D आपका सही होगा next देखिए Victoria जल परपात का समन्द किस नदी से है सही आंसर होगा JambiGi नदी option A next देखिए भारत के एक अरवय सीसू का नाम क्या है तो क्या नाम है आस्था option B आपका सही होजएगा भारत के एक अरवय सीसू का नाम क्या है आस्था नेक्स देखिए पोर्ट बलेयर कहां पर स्थित है पोर्ट बलेयर कहां स्थित है देखिएगा दक्सिन अंडमान में option C आपका सही होगा अगला question है गुरू मुखी लिपी किस गुरू ने विक्षित की थी तो सही आंशुर का गुरू अंगद ने गुरू मुखी लिपी जो है वो गुरू अंगद के दिबारा विक्षित की गई थी option D आपका right होगा next देखिए भारती संग के अंतरगत किस राज्य को मिलाने का अधिकार किसको प्राप्त है next देखिए किंदर राज्य संबंद किस अनुशुची के अंतरगत वर्णित है तो देखिए सही आंशुर क्या होगा इसका सातवी अनुशुची के अंदर वर्णित है option B आपका सही हो जाएगा next देखिए धर्म की संतता से संबंद अनुचेद कोंसा है धर्म की संतता से संबंद अनुचेद कोंसा है अनुचेद 25 आर्टिकल 25 जो है वो धर्म की संतता से संबंद आपका सही होगा next देखिए अमीर खुश्रोकिन दो भासाओं का विद्वान था तो देखिए सही आंशुर का हिंदी और फार्सी next देखि अगला क्यूश्र है अर्जून पुरुश्कर जीतने वाली पर्तम भारती महिला कों थी तो थी आंश्रोगा पहली महिला थी भारती महिला थी जिसने अर्जून पुरुश्कर जीता था option B आपका सही answer होगा next देखी अरजोन पुशकार जीतने वला पर्थम भारती क्रिकेटर कोन है तो देखी, सही answer होगा Salim Durali option A आपका सही होजएगा Salim Durali जो है पहले भारती क्रिकेटर जिरने अरजोन पुशकार जीता था अगला question है date hits बद की skill से सम्मझ देते date hits बद जो है वो सम्मझ देते है good door से option D आपका सही होगा next देखी चमतकारी सचेन पुस्तक के लेकर कौन है कौन है लोकेस ठाल option C आपका सही हो जाएगा next देखी मैसूर एक्सप्रेस किस क्रिकेट खिलारी को कहा जाता है option D आपका सही होगा मैसूर एक्सप्रेस इनका उपनाम दिया गया है अगला question है बंकर सबद किस खेल से सम्मझ देते है बंकर सबद किस खेल से सम्मझ देते है पोलो से option C आपका सही होगा अगला question है बहरत में मुगल सत्ता की स्थापना किस लड़ाई के बाद हुई थी? तो देखें किस लड़ाई के बाद? पानिपत की पहले लड़ाई के बाद उप्शन A आपका सही आंशर होगा पानिपत की पहले लड़ाई के बाद भारत में मुगल स्थापना की गी थी उप्शन A स Policy Yoga नेच्श देखिये जहांगीर के दरबार में जेम्स पर्थम का राजदूद कौन था कौन था Sir, Tomasiro जो है जहांगीर के दरबार में जेम्स पर्थम के राजदूद बनकर आये थे उप्शन A आपका स Policy Yoga Sir, Tomasiro नेच्श देखिये इसलाम का सबसे बड़ा सत्रू किसे कहा जाता है इसलाम का सबसे बड़ा सत्रू किसको कहा जाता है राजपुत राजाधन को उप्शन डिया आपका सही हो जएगा राजपुत राजाधन को इसलाम का सबसे बड़ा सत्रू बतलाएगा है अगला क्यूशन है ओरंग जेब ने बिजापूर परविजे कब प्राप्त की थी? 1686 में, option C आपका सही हो जाएगा. अगला question है, किस मुगल समराट के साथ संकाल में उपनी सद का फार्शी में अनुवाद हुआ था? तो देखिए किस के काल में? साजाहा के काल में. option C आपका सही हो जाएगा, साजाह के काल में उपनी सद का फार्शी में अनुवाद किया गया था. और ये कौन थे? मुगल समराट थे, आपको पता होना चाहिए. अगला question है, जिमनास्टिक खेल में परतेक पक्स में कितने खिलाड़ी होते हैं? सही हैं आंसर होगा, option C आपका सही हो जाएगा, next देखी, Air Force Flying College कहां पर स्थित है? Air Force Flying College कहां पर देखी? जोधपूर में. option B आपका सही हैं आंसर होगा, जोधपूर. next देखी, केंद्रिये परियावन इंजिनरिंग अनुसंधान सनस्तान कहां है? केंद्रिये परियावन इंजिनरिंग अनुसंधान सनस्तान जोगा है? वो स्थित है नागपूर में. option A आपका सही होगा. next देखी, दिल्ली का पर्थम सुल्तान कोन था? जिसने दक्सिन भारत को प्राजित करने का परियास किया? कौन था? सही आंशर होगा. अलाओ दिल्ली किल्जी. option D आपका सही रहेगा. next देखी, भोतिक वादी दर्शन के परवर्थक कोन थे? भोतिक वादी दर्शन के परवर्थक कोन थे? चारवा. option A आपका सही रहेगा. अगला क्यूशन है, व्यास नदी का प्राचिन नाम क्या था? विपासा. option C सही आंशर होगा. next देखी, सिरिनगर की स्तापना किस ने की थी? किस ने की थी? असोक ने. राजा, असोक के द्वारे सिरिनगर की स्तापना की गई. option A आपका सही होगा. अगर आपने friends अभी तक वीडियो को लाइक ने किया तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए जो भी नए है चैनल को सब्सक्राइब करिए share करना बिल्कुल न भूलेगा Facebook, WhatsApp, Telegram पर जल्दी से share कर दीजे ताकि और बचे इस वीडियो का फायदा उठास के आप सभे के सयोग से तो देखिए अगला क्यूशन विक्रमा दित्थ के बाद गद्धी पर कोन बैठा था कोन? कुमार्गुप्त पर्थम option भी आपका सय हो जाएगा विक्रमा दित्थ के बाद गद्धी पर जो है vaccinated next देखी बहारती सिक्ष्या का मेगना कार्टा किसी कहा जाता है बहारती सिक्ष्या का मेगना कार्टा किसी कहा जाता है वुड डिस्पैच को option D आपका सही हो जाएगा वुड डिस्पैच अगला question है गदर पार्टी की स्थापना कब हुई थी गदर पार्टी की स्थापना हुई थी कब देखीगा 1913 में Option B आपका सही हो जाएगा 1913 में गदर पार्टी की स्थापना की गई अगला question है साबर मती आसरम की स्थापना की गई साबर मती आसरम की स्थापना की गई थी कब 1916 में Option C, आपका सही हो जाएगा, 1916 में साबरमति आसरीम की स्थापना की गई. अगला question है, गांधी जी ने साबरमति से दांडी की जात्रा कितने समर्थकों के साथ की? तो देखिए, सही आंशुर का 78. Option D, आपका सही हो जाएगा, 38 समर्थकों के साथ गांधी जी ने साबरमति से दांडी की जात्रा जो है, वो की थी? Option D, आपका सही हो जाएगा, नेक्स देखिए, गला question, सब्त वर्सिय यूद का प्रारम कब हुआ था? तो देखिए, कब हुआ था? सही हो जाएगा, 1756. Option A, आपका सही हो जाएगा, 1756 में, नेक्स देखिए, सबसे अधिक लंबा दिन और रात की स्ग्रहय पर होता है? सबसे अधिक लंबा दिन और रात, जो है, कांपर होती है? सही अंसर होगा, सुक्र ग्रहय पर. Option B, आपका सही हो जाएगा, सुकर ग्रहय को, पर्थवी की भेन, जुडवा भेन कहा जाता है, पर्थवी की, ठीक है? तो आपको पता होना चाहिए सबी है. अगला क्यूशन है, क्रिशन देव राय किसके समकालें थे? बाबर की. Option A, बाबर आपका सही होगा. अगला क्यूशन है, पूरव का मोती किसे कहा जाते है? किसको? सिरिलंका को. Option D, आपका सही होगा. Next, देखी. शूंडा गर्थ किस महासागर में स्थित है? हिंद महासागर में. Option A, आपका सही होगा हिंद महासागर. अगला क्यूशन है, रोजगार गारंटी योजना का परारम कब से किया गया? दो फरवरी 2006. Option C, आपका सही होगा. दो फरवरी 2006. Next, देखी. वरमी कल्चर किसे समदित है? केचवा पालन से. Option C, आपका सही होगा. केचवा पालन. अगला क्यूशन है, पौन रूप से देश का पहला भारती बैंक कोन शाथा? ये important क्यूशन आचुका है आप लोगों के लिए, जो बैंक का पहला बैंक था. Option D, आपका सही होगा. PNB, पंजाब नेशनल बैंक. Next, देखी. नट्राज मंदिर कहां सतीत है? नट्राज मंदिर कहां पने है? देखी. चेन नहीं के अंदर. Option D, आपका सही होगा. अगला क्यूशन है. अमेरिका कब 37 हुआ था? अमेरिका कब 37 हुआ था सही आंसल का apostra रजो 36. में ओप्षिन भी आपका सही हो जाएगा. Next, देखी. एसिया में सरव पर्थम ओद्यों की कविकास की सदेश में हुआ? ऐसिया में सरव पर्थम ओड्यों की कविकास हुआ तक कहां पर? जापान में. Option D, आपका सही हो ज़एगा. सबसी अधिक जोओ ओक्सपोर्ड विश्व विधाले की स्थापना कब हुई थी? ओक्सपोर्ड विश्व विधाले की स्थापना हुई थी? ग्यारासो अड़ेट में, ओप्शन भी आपका सही आंशो रोगा, ग्यारासो अड़ेट नेक्स देखी, पाकिस्तान के पर्थम पर्धान मंतरी कौन थे, पाकिस्तान के पर्थम पर्धान मंतरी थे, कौन लियाकत अली खान, उप्शन ए आपका सही आंसर होगा, नेक्स देखी, जिंदा पीर के रूप में कौन विख्यात था, जिंदा पीर के रूप में कौन विख् परने, option A आपका, सही हो जाएगा, ठीक है, हिंदू से याद रख कर लिया जाता, मुसल्मानों से याद रख कर लिया जाता था, तो वो कर जोता था, यादरी कर बोलते थे उसको, और वो बन के था, अकपरने, next देखी, लिंगायत संपर्दाय के संस्थापक कौन थे, लिंग option D आपका सही हो जाएगा, next देखी, अमेरिका के पर्थम उपराष्टपती कौन थे, कौन थे, जोन एडेम्स, option A आपका सही हो जाएगा, जोन एडेम्स दो है, अमेरिका के पर्थम उपराष्टपती रह चुके हैं, अगला question है, विश्व की पर्थम महिला राष्टपती क जो है विश्व की पहली महिला राष्ट पती थी अगला क्यूशन है अगला क्यूशन देखी राष्टी जंडा अपनाने वाला पर्थम देश कोन सा है तो देखी कोन सा है इसका सही आंसर हो जाएगा डेनमार्ट ठीक है डेनमार्ट जो है राष्टी जंडा अपनाने वाला प आपका सही हो जाएगा ठीक है हर गोविंद खुरान को नोबेल प्रुसकार दिया गया था 1968 में नेक्स देखिए विश्व का फुटबोल जीतने वाला पर्थम देश कौन सा है कौन सा है सही आंशर होगा उर्गवे उप्शन डी आपका सही हो जाएगा अगला क्यूशन देख अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक निकिया तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए जो साती नया है चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब जिरू कर लेजिएगा अगला क्यूशन देखिए सभी विश्व का फुटबोल पर्तियुक्ता में भाग लेने वाला एक मातर पर्तियुक्ता मातर फटैस है कौनसा ब्राजिल, सभी gjat निकिये तो जिनल पर प्रोड़ह से पर्तियुक्ता मी तक विशित वैला क्यूशन को विट निकिक็ देखिए को पर देखिए साूख में तक फश्रक का अगरछर हैं अगला घग्सण का पर्टेस है और डेथ नाम दिया गया है, option D आपका सही होगा, next देखिए, bullfighting, किस देश का राष्टी खेल है, तो देखिए किस देश का है, सपेन देश का, option C आपका से बज़ेगा, ठीक है, bullfighting, एक गेम है, जिसमें राष्टी खेल जो है, एक राष्टी खेल है, सपेन देश का, ठीक है याद रखिए नेक्स देखिए अगला क्यूशन है शिक्ष्या को अनिवारिय बनाने वाला पहला देश कौन सा है शिक्ष्या को अनिवारिय बनाने वाला देश है पर्ष्चा ओप्शन ए आपका सही होगा अगला क्यूशन भारत में पर्थम नियमित जन्गनना किसने करवाई थी तो देखिए किसने इसका सही आंशुर होगा लॉर्ड रीप बन ओप्शन C आपका सही हो जाएगा ठीक है नेक्स देखिए फोर्ट विलियम का पर्थम अध्यक्स किसे बनाया गया था फोर्ट विलियम का पहला अध्यक्स देखिएगा शर चार्ल्स आयर को बनाया गया था ओप्शन A शर चार्ल्स आयर आपका सही आंशुर होगा नेक्स देखिए बी सी सी आई की स्थापना कब हुई थी सही आंशुर होगा 1928 1928 में BCCI किस तापना की गी थी? Option B आपका सही होगा Next देखी पहला विशव कब फुटबॉल कब खेला गया था? देखी कब खेला गया था? सही आंशर हो जाएगा 1930 में 1930 में पहला विशव कब फुटबॉल खेला गया था Option C सही आंशर होगा अगला क्यूशन हिमाले मुख्य रूप से कितने समान अंतर स्रेणियों में विभगते हैं? सही आंशर होगा 3 Option A आपका सही हो जाएगा अगला क्यूशन है भारत का पर्थम ग्रवनर जर्रल कौन था? तो देखी कौन था? सही आंशर होगा Lord William Bentick ठीक है? भारत के पहले गरवनर जर्रल थे Lord William Bentick Option C आपका सही हो जाएगा Next देखी किस अनुशेद के तैयत का गया कि संकी सकती राष्टपती में नहीत होगी? किस अनुशेद के तैयत कहा गया कि संकी सकती राष्टपती में नहीत होगी? तो देखीए भारत में इकंपनी के अधिन पर्थम गमण जर्णल कौन हुआ है? तो देखे कों थे? सही आंसुर वारिन हेश्टिक्स ते और पहले गमण जर्णल थे वारिन हेश्टिक्स ओप्शन ए आपका सही होगा अगला question है इरान का नेपोलीन किसे कहा जाते हैं इरान का नेपोलीन कहा गया है नादिर्शा को उप्शन भी आपका स्योज़ेगा नादिर्शा, अगला क्यूस्चन है, भारत का नागरिक मूल अधिकार का हनन होने पर किस अनुछेद के तैत सर्वोच नैले में अपील कर सकता है, तो देखें किस अनुछेद के तैत सही हो जाएगा अनुछेद 32, आर्टिकल 32 के तैत भार भारत का नागरिक मूल अधिकार का हनानो वे पर यह रिपिट हो रहाई, फ्षेंच, तो इस का क्यूस्चन का वही आणसर होगा, ठीक है तो अगला क्यूस्चन ही तरप चलते हैं देखें, भारत का सबसी बड़ा गिर्जागर कौन सा है, देखेंका कौन सा, सेंट कैतेर ड तो देखे कितना 3500 डिगरी सैल्सियस ओपशन भी जो है वह आपका सही हो जाएगा नेक्स देखीं मानव शीरी का सिरवादिक कोलेस्टोल बनने होला स्थान कोन सा है मानव शीरी का सबसे अदिक至लेस्टोल बनने होला स् grilled जीकरित creates के इंदर सबसे अटिक कोलेस्टोल दरता स्माप्त हो जाती है, तो देखिए, सही आंशर होगा, अनुछेद 19, option C आपका सही हो जाएगा, next है, अगला क्यों देखिएगा, नाटो की स्थापना कब की गई थी, तो देखिए, नाटो की स्थापना होई थी, 4 अप्रेल, 1949 में नाटो की स्थापना की गई, option A आपक अगला क्यों दक्सिन भारत की सबसे उची चोटी कोंसी है, कोंसी है, अनाई मुदी, option A आपका सही होजएगा, अनाई मुदी आपके राइट आंसर, अगला क्यों देखिएगा, बिना ताज का बादचा किसे कहा जाता है, बहुत अच्छा क्यों देखिए, सही आंसर होगा कोलकता सुपरियम कोट किस्ता अपना हुई थी, सत्रासो चुएतर में, option A आपका सही होगा, अगला क्यों पोंग बांध किस नदी पर सही होजएगा, व्यास नदी पर, option C आपका सही होजएगा, नेक्स देखिए, थीन बांध किस नदी पर सही होजएगा, देखिएगा, अगला क्योंचन है, माप तोल की दस्मलव परणाली किस देश की देन है, अपका सही होजएगा, प्रांस, अप्शन A आपका सही होजएगा, प्रांस, नेक्स देखिए, विश्व में, श्रव पर्थम आर्थिक नियोजन की शुरुआद किस देश से की गई, ती सोवियत र कर दूस्थ आज का आखिर से क्या गया था पर्थम वित-ाउ-का घठन कब किया गया था उप्शन भी आपका裡面। में क्या गया है विदियो को लाइक छिरू करेंगे एक लाइक का Crustू को आपका सेयर जुरू करेंगे और जो भी नया है चैनल को सब्सक्राइब जुरू कलेजी का सब्सक्राइब करने के बाद में बैल आइकन को वन करना बिर्कुल न भूली तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक गुडबाई टेक के यार जै हिंद जै भारत बंदे मात्रव